पाकिस्तान ने इरान के उपर अब हमला किया है पाकिस्तानी मीडिया ये दावा कर रहा है कि पाकिस्तान ने इरान के उपर हमला कर दिया है तो चिदाय था पाकिस्तान ने इरान को कि ये जो हमला किया है इसका अंजाम भुगता होगा इसे अपनी संप्रभुता के उपर हमला बताया गया था पाकिस्तान की तरफ से और एहम जानकारी इस वक्त के आपको हम बता रहे हैं कि पाकिस्तान ने इरान के उपर हमला कर दिया है, दोनों देशों के बीच में टेंशन बढ़नी है, कल से ही लगातार, News 18 इंडिया ये बात आपको बता रहा था, अब इसके आगे की जानकारी देने के लिए News 18 इंडिया क इस बात का दावात कर रही है कि इस ट्राइक हुए है, रात को एरफोर्स ने स्ट्राइक किया है, बेसिकली ये उन्हीं बलूच मिल्टेंट ग्रुप्त के अड्डो पर अटैक किये गए हैं, यानि कि जिस तरीके से इरान ने कल अटैक किये और ये कहा कि हम लोगों से मिल् इस का मैसेज देने ही कोशिश कर रहा है कि हमने इरान पर अटैक नहीं किया, हमने तो वहाँ के मिल्टेंट ग्रुप् पर अटाक किया है। और इरान ने भी उसी विल्टेंड ग्रूप को हिट किया था लेकिन पाकिस्तान में तो एक तरीके से उसी तरीके का मैसेज दिया गया है और अभी फिलाल पुरी तरीके से इरान की तरफ से किसी तरीके कोई बयान फिलाल नहीं आया है लेकिन इस तरीके का बात कहीं कि वो भी स्ट्राइक करेगा उन्हें जो है उन्हें पलंडबाव कर सकते हैं तो अभी जो लुक्त की गई है कुछ लोकेशन में जगा जो है बताई जा रही है इसन इरान जो की थर्वन शहर पास में है जी संदेप कि अधियो आयोधिया नहीं पूरा देश पूरी दुनिया राम में है भाती जनता पार्टी के पूर्व राष्ट्री पाधियक श्याम जाजरी हमारे साथ में है आप प।